आत्मनिर्भर का अर्थ होता है अपने आप पर निर्भर या आश्रित होना। आत्मनिर्भर भारत का अर्थ है भारत को किसी भी क्षेत्र जैसे खाद्य पदार्थ, टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण या किसी भी तरह के अन्य उपकरणों, मशीनों, दवाइयों, रक्षा से जुड़े सैन्य सामानों आदि के लिए दुनिया के किसी भी देश पर निर्भर न रहना पड़े। यानी ट्रेन से लेकर प्लेन तक, सुई से लेकर भवन निर्माण तक, मोबाइल से लेकर सुपर कंप्यूटर तक, हर ज़रूरत की वस्तु का निर्माण पूर्ण गुणवत्ता व विश्वसनीयता के साथ भारत में ही किया जाए, ताकि हमें किसी भी वस्तु का आयात करने की ज़रूरत न पड़े और दूसरे देशों पर हमारी निर्भरता बिल्कुल ख़त्म हो जाए। यही आत्मनिर्भरता है। आत्मनिर्भर भारत का सपना। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से ही भारत के दिल में आत्मनिर्भरता का सपना पलने लगा था। गांधी जी हमेशा कहते थे, पूर्ण रूप से स्वदेशी वस्तुओं को अपनाओ, अपने देश के प्राकृतिक संसाधनों व कच्चे माल से तैयार होने वाली वस्तुओं का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करो। वो खुद भी पूर्ण स्वदेशी वस्तुओं का प्रयोग करते थे। यह आत्मनिर्भर भारत की तरफ उठाया गया पहला कदम था। लेकिन दुख की बात यह रही है कि आज़ादी के सत्तर साल तक यह पहला कदम दूसरे कदम में नहीं बदल पाया। मगर कोरोना महामारी से उपजे संकट में देश ने खाद्यान्नों व अन्य ज़रूरी सामानों की कमी के बाद आत्मनिर्भरता का मतलब समझा। इसके बाद से ही भारत के दिल में आत्मनिर्भरता का सपना पलने लगा। जब कोरोना वायरस पूरी दुनिया में बहुत तेज़ी से अपने पैर पसार रहा था, तब कोई भी देश चाहकर भी दूसरे देश की मदद नहीं कर पा रहा था। ऐसे समय में हमारे देश के पास मेडिकल में प्रयोग होने वाले उपकरणों व दवाइयों की भारी किल्लत हो गई। उस वक्त भारत को भी कई सारी मेडिकल से संबंधित समस्याओं से गुजरना पड़ा। पर कहते हैं ना कि आवश्यकता आविष्कार की जननी है, बस हमने इसको सिद्ध कर दिखाया। भारत ने हिम्मत नहीं हारी और अपने ही देश में कुछ सामान जैसे पीपीई किट, वेंटिलेटर, सैनिटाइजर और के एन नाइन्टी फाइव मास्क का तुरंत भारी मात्रा में उत्पादन शुरू कर दिया। हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हमारे कदम आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़ चले। आत्मनिर्भर भारत अभियान। कोरोना महामारी से बचने के लिए पूरे विश्व में लॉकडाउन किया गया, जिस वजह से वे सभी व्यावसायिक और औद्योगिक गतिविधियाँ बंद हो गई। चाहकर भी एक देश दूसरे देश से माल आयात व निर्यात नहीं कर पा रहा था। भारत में भी लोगों को अपनी ज़रूरतों के लिए कई दिक्कतों का सामना करना पड़ा। रही सही कसर भारत के साथ चीन के डोकलाम विवाद ने पूरी कर दी।
डोकलाम विवाद के बाद भारत ने चीनी वस्तुओं के आयात पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी। चीन से आयात की जाने वाली वस्तुएँ बहुत ही कम मूल्य में उपलब्ध होती थी, लेकिन पाबंदी लग जाने के बाद भारत में चीन का सामान आना बंद हो गया। तब भारत को दूसरे देशों से सामान मंगाना पड़ा जो काफ़ी महँगा था। तब भारत ने आत्मनिर्भर होने की ज़रूरत को बड़ी शिद्दत से महसूस किया। 12 मई 2020 को राष्ट्र के नाम संबोधन में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने भारत को पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर बनाने की बात जनता के सामने रखी और लोकल फॉर वोकल स्लोगन के साथ देश की जनता से आत्मनिर्भर भारत बनाने का आह्वान किया। इसके साथ ही आत्मनिर्भर भारत अभियान की शुरुआत के लिए 20 लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज की घोषणा भी की, जो देश के कुल सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का 10 प्रतिशत है। तब प्रधानमंत्री ने कहा था कि भारत को कोविड 19 महामारी संकट को एक अवसर के रूप में देखना चाहिए। वैसे भारत में मेक इन इंडिया प्रोग्राम पहले से ही जिसके तहत कई सारी योजनाएँ सफलतापूर्वक चलाई जा रही है। भारत के आत्मनिर्भर होने से फायदा। भारत के आत्मनिर्भर होने से पूरे देश व देश के प्रत्येक नागरिक को फायदा पहुंचेगा। सबसे पहला फायदा तो यह होगा कि हमें अपनी ज़रूरत की वस्तुओं के लिए दूसरे देशों पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। आयात में कमी होने से विदेशी मुद्रा की बचत, ज़रूरत से ज़्यादा वस्तुओं का निर्यात कर हम अधिक से अधिक विदेशी मुद्रा भी अर्जित कर सकते हैं। किसी भी आपदा या महामारी के वक्त हमें अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरों के मुंह नहीं ताकना पड़ेगा। अपने देश में नए नए उद्योग धंधे को स्थापित किया जाएगा, जिससे हजारों की संख्या में लोगों को रोजगार मिलेगा। हर हाथ के पास काम होगा तो बेरोजगारी व गरीबी खुद ब खुद खत्म होगी। प्रति व्यक्ति आय में बढ़ोतरी होगी, जिससे लोगों के आर्थिक हालात में भी सुधार आएगा। लोगों के आर्थिक हालात में सुधार का मतलब समाज और देश की आर्थिक स्थिति में सुधार। फिर हमें बेरोजगारी व गरीबी को ख़त्म करने के लिए कोई अलग से अभियान नहीं चलाना पड़ेगा। देश में बनने वाली सभी वस्तुओं की गुणवत्ता पर विशेष ध्यान दिया जाएगा, जिससे देश दुनिया पर हमारे देश व वस्तुओं के प्रति विश्वसनीयता बढ़ेगी। आत्मनिर्भर भारत के पांच मूलभूत स्तंभ। आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए पांच मूलभूत स्तंभों पर विशेष ध्यान दिया जाए। व्यवस्था, अर्थव्यवस्था को वृद्धिशील परिवर्तन की जगह बड़ी उछाल पर आधारित किया जाएगा। प्रौद्योगिकी प्रौद्योगिकी संचालित व्यवस्था पर जोर दिया जाएगा। अवसंरचना, ऐसे अवसंरचना का विकास किया जाएगा जो पूरे विश्व में आधुनिक भारत की पहचान बने। मांग, भारत की मांग और आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत कर उसकी पूरी क्षमता का उपयोग किया जाएगा।
गतिशील जनसांख्यिकी। भारत दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है और हमारी असली ताकत भी यही है, जो आत्मनिर्भर भारत के लिए ऊर्जा का स्रोत बनेगी। कैसे बनेगा भारत आत्मनिर्भर भारत? हमारा देश भारत विविधताओं का देश है। यह देश अलग अलग तरह की संस्कृति, रहन सहन, खान पान, भाषा का धनी तो है ही, साथ ही साथ प्राकृतिक संसाधनों, जैव विविधताओं तथा हरियाली वनों से भी संपन्न है। प्रकृति ने जो हमें दिया है या जो भी संसाधन हमारे पास है, हम उन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल कर आराम से आत्मनिर्भर बन सकते हैं। लेकिन भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए हमें कई सारे क्षेत्रों में एक साथ सामूहिक प्रयास करने होंगे, जो निम्न है। भारत को आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए देश के प्रत्येक नागरिक को अपने अपने स्तर से सहयोग करना होगा। एक जिम्मेदार नागरिक के तौर पर हम सबको अपने कर्तव्यों का ईमानदारी से पालन करना होगा। सबसे अच्छी बात यह है कि हमारा संविधान भी हमें व हमारे देश को आत्मनिर्भर बनने में पूरा पूरा सहयोग करता है। भारत का संविधान भारत के प्रत्येक नागरिक को जीने का, शिक्षा, रोजगार, विचारों की अभिव्यक्ति व अन्य सभी चीज़ों के समान अवसर प्रदान करता है और सारी जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ भी देश का प्रत्येक नागरिक समान रूप से ले सकता है। हमारा संविधान कहता है कि देश का प्रत्येक नागरिक स्वतंत्रता पूर्वक देश के किसी भी कोने में जाकर अपनी रोजी रोटी के लिए प्रयास कर सकता है, नए उद्योग धंधों को स्थापित कर सकता है, जो किसी भी राष्ट्र के आत्मनिर्भर बनने की तरफ सबसे पहला और अहम कदम है। हमारे युवा व हमारे देश के छात्र आत्मनिर्भर भारत बनाने में अहम योगदान दे सकते हैं। ये विद्यार्थी अपार संभावनाओं और असीमित प्रतिभाओं के धनी होते हैं। वैसे भी भारत के छात्रों व युवाओं की प्रतिभा का लोहा तो पूरी दुनिया मानती है। अधिकतर विकसित देशों में भारत के युवा अपनी सेवाएँ बड़ी कुशलतापूर्वक दे रहे हैं। सरकार ने नए उद्योग धंधों को स्थापित करने व नए आविष्कारों को ईजाद करने के लिए स्टार्टअप योजना की शुरुआत की है, जिसमें सरकार इन युवाओं को आर्थिक प्रोत्साहन देकर अपने देश में ही अपनी सेवाएँ देने के लिए प्रेरित कर रही है, जो भारत को आत्मनिर्भर बनाने में दूसरा अहम कदम है। हमें समुद्र से लेकर वनों तक सभी को संरक्षित करना होगा। भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए हमें अपने प्राकृतिक संसाधनों का भी भरपूर उपयोग करना पड़ेगा। हमें अपने देश में मिलने वाले कच्चे माल का उपयोग अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए करना सीखना होगा। इसके लिए हमें अपने प्राकृतिक संसाधनों व जैव विविधता व वनों, यहाँ तक कि अपने समुद्र को भी बचाना आवश्यक है, क्योंकि जंगलों से हमें कई तरह के उद्योग धंधों के लिए कच्चा माल व अमूल्य औषधियाँ प्राप्त। साथ में इसमें इको टूरिज्म को बढ़ावा मिलता है, जिससे राज्य सरकारों और केंद्र सरकारों को भारी राजस्व की प्राप्ति होती है।
हमारे समाज में अभी भी जाति, धर्म, लिंग का भेदभाव गहरी पैठ बनाए हुए है, जो हमारी तरक्की में सबसे बड़ा बाधक है। अगर भारत को आत्मनिर्भर बनाना है तो हमें जाति, धर्म व लिंग के भेदभाव से ऊपर उठकर समान रूप से अपनी व देश की आर्थिक तरक्की के लिए सामूहिक प्रयास करने होंगे। अगर हर व्यक्ति अपने को आर्थिक रूप से मजबूत करने का प्रयास करेगा तो देश खुद ब खुद मजबूत बन जाएगा। भारत एक कृषि प्रधान देश है और भारत की लगभग सत्तर प्रतिशत आबादी कृषि कार्यों पर अपना जीवन यापन करती है। हालाँकि आज भारत में कृषि के पारंपरिक तौर तरीकों को बदलकर किसानों ने वैज्ञानिक तरीकों को अपना लिया है, जिससे अच्छी पैदावार हो रही है, लेकिन अभी भी इस क्षेत्र में बहुत कुछ करना बाकी है। कृषि ही एकमात्र ऐसा क्षेत्र है जिसमें भारत पूरी तरह से आत्मनिर्भर होकर अपने देश के लिए खाद्यान्नों की ज़रूरत को पूरा तो कर ही सकता है, साथ में खाद्यान्नों के निर्यात से भी अच्छी खासी विदेशी मुद्रा अर्जित कर सकता है। हाल के वर्षों में कृषि क्षेत्र की तरफ पढ़े लिखे युवाओं का रुझान भी बढ़ा है। कई अच्छे पढ़े लिखे प्रतिष्ठित युवा भी कृषि क्षेत्र में अपना कैरियर बनाने में विशेष रुझान दिखा रहे हैं। स्थानीय उत्पादों को अधिक से अधिक बढ़ावा दिया जाना आवश्यक है। ये भी हमें आत्मनिर्भर बनाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाएँगे। प्रधानमंत्री ने भी लोकल उत्पादों को वोकल बनाने की बात की है। प्रधानमंत्री ने बच्चों के खिलौने बनाने के क्षेत्र में अपार संभावनाएँ जताई है। अपनी सभ्यता, संस्कृति, भाषा, लोक कला, रीति रिवाजों, पूर्वजों की धरोहर व आध्यात्मिक ज्ञान व भारतीय विधाओं को भी सहेज व समेट कर रखना होगा और अधिक से अधिक युवाओं को इन सबसे जोड़कर इसे रोजगार का जरिया बनाना, क्योंकि हमारी यही सांस्कृतिक धरोहर दुनिया के लिए आकर्षण का केंद्र है। भारत को सिर्फ आत्मनिर्भर ही नहीं बल्कि स्वस्थ भारत बनाना भी आवश्यक है, क्योंकि जब देश का प्रत्येक व्यक्ति स्वस्थ होगा तो वह किसी न किसी रूप में आत्मनिर्भर भारत बनाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान देगा। किसी भी राष्ट्र के विकास में वहाँ के स्वस्थ नागरिक मानव पूंजी का निर्माण करते हैं। स्वस्थ व्यक्ति प्रत्येक काम, चाहे वह उद्योग धंधे हो या कृषि व्यवसाय या किसी भी अन्य तरह के क्षेत्र की तरक्की में अपना योगदान दे सकते हैं। युवाओं को रोजगार परक शिक्षा देने की अति आवश्यकता है। स्कूल कॉलेजों में छात्रों को अपने मनपसंद की शिक्षा लेने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, जिससे युवा अपनी रुचि के हिसाब से शिक्षा ग्रहण कर अपनी क्षमता का विकास करें और भविष्य में उनकी वही शिक्षा उनके लिए रोजगार का जरिया बन जाए। अगर हर हाथ के पास काम होगा तो भारत आत्मनिर्भर होगा। हमारे देश में प्राकृतिक पर्यटन के साथ ही धार्मिक पर्यटन की भी असीम संभावनाएँ हैं। भारत में होने वाले विशाल धार्मिक आयोजन मेला शेष विश्व के लोगों को आकर्षित करते हैं। उपसंहार, हमें अपने भारत को सिर्फ आत्मनिर्भर ही नहीं बल्कि एक श्रेष्ठ व विश्वसनीय भारत बनाना होगा।
इसमें हमारे युवा अपनी ऊर्जा व नए विचारों से नए नए तरह के व्यवसायियों, आविष्कारों को जन्म देकर आत्मनिर्भर भारत बनाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। देश के बड़े बड़े उद्योगपति व सरकार इन लोगों को आर्थिक मदद देकर प्रोत्साहित कर सकते हैं। जब भारत में ही हर तरह की वस्तुओं को पूर्ण गुणवत्ता के साथ बनाया जाएगा तो भारत को अपनी ज़रूरत के लिए किसी अन्य देश के मुँह नहीं ताकना पड़ेगा। कोई कंपनी खोलकर लोगों को रोज़गार देगा तो कोई कुटीर उद्योग से अपने लिए स्वरोजगार पैदा करेगा। कोई अपने गाँव में मिलने वाले सामान को लोकल से ग्लोबल बनाएगा तो कोई नया आविष्कार कर एक मिसाल कायम करेगा। यानी बड़े अपने अनुभव से और नवयुवा अपनी मेहनत से आत्मनिर्भर भारत का सपना साकार करेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।